Hello students, welcome you to all and good morning all of you. आज यहाँ पर हम cdp का एक मॉक टेस्ट कंप्लीट करने जा रहे हैं। जैसे कि कल आपका ईवीएस का मॉक टेस्ट था, आज आपका cdp का मॉक टेस्ट है और कल आपकी वापस से ईवीएस की क्लास कंटिन्यू रहेगी। तो आज अपन cdp पढ़ रहे हैं। cdp के कुछ क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं क्योंकि अभी हमारी बहुत टाइम पहले cdp की क्लास हुई थी तो उसमें आप कुछ भी भूले नहीं हो, इसके लिए आपका एक छोटा सा टेस्ट रखा गया है। देखिए क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान यानी कि व्यक्तित्व शिक्षण योजना एक प्रकार का लिखित कथन है जो कि ऐसे विद्यार्थियों के लिए कार्यक्रम है जो, ठीक है, इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान आप समझते हैं, मतलब कि एक प्रकार का व्यक्तित्व शिक्षण योजना जहां पर क्या किया जाता है, हर एक बच्चे को इंडिविजुअली ट्रीट किया जाता है, इंडिविजुअली पढ़ाया जाता है। तो ये किस प्रकार की शिक्षण योजना है, ये चीज़ आपसे पूछी गई है। उच्च बुद्धि वाले बालकों के लिए, सृजनात्मक बालकों के लिए, विशेष आवश्यकता वाले बालकों के लिए या फिर उच्च अभिप्रेरणा वाले बच्चों के लिए। तो यहाँ से हमारे 2 से 3 डाउट क्लियर होंगे। आप इस चीज़ को समझें कि इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान यानी कि व्यक्तित्व शिक्षण योजना जो होती है वो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए प्लान की जाती है। ठीक है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों में अब कौन से बच्चे आते हैं, ये सबसे बड़ी दिक्कत होती है। इस चीज़ को समझने में हम हमेशा कंफ्यूज कर जाते हैं। हम क्या समझते हैं कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चे कौन होते हैं, जो एक्सेप्शनल या बैकवर्ड बच्चे जो होते हैं। एक्सेप्शनल और बैकवर्ड बच्चों में कौन आते हैं, जो मानसिक रूप से जिनकी बुद्धि लब्धि काफ़ी कम होती है, ठीक है, मानसिक रूप से डिसेबल होते हैं, शारीरिक रूप से डिसेबल होते हैं। तो हमारे अकॉर्डिंग क्या होती है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की डेफिनेशन यहीं तक सिमट कर रह जाती है। बट विशेष आवश्यकता वाले बच्चों में आप ये कंसिडर करना भूल जाते हैं कि प्रतिभाशाली बच्चे भी तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों में आते हैं। अभी आप देखो कि मैं मेरा आईक्यू लेवल एवरेज यदि बताऊं कि 90 से 110 के सामान्य बालकों जैसा ही होगा मेरा आईक्यू लेवल, लेकिन यदि मेरे पास 90 से 90 मेरा है तो 140 वाला बंदा बैठा हुआ है, तो क्या वो स्पेशल नहीं है? क्या उसको विशेष आवश्यकता की नीड नहीं है? विशेष आवश्यकता इन the sense कि उसको कुछ स्पेशल नीड्स चाहिए होगी। स्पेशल आवश्यकता कैसे होगी? जैसे टीचर मुझे जो पढ़ा रहा है मेरे लेवल का पढ़ा रहा है, मैं जिस आयु की हूँ उस हिसाब से मेरे को यहाँ पर अध्ययन करवाया जा रहा है। लेकिन 140 वाला बच्चा तो उसको आसानी से समझ जाएगा, टीचर एक बार में क्वेश्चन लिखेगा और वो उसका आंसर कर देगा क्योंकि उसका आईक्यू लेवल तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो इस वाले बच्चे के साथ हमें क्या करना होगा, इस 140 वाले बच्चे को या फिर 120 वाले बच्चे को कैसे ट्रीट किया जाता है। जैसे कि बच्चा 9th class में, उसको यहाँ पर IIT, NEET, JEE जितनी भी एग्जाम्स होती है, PET, PMT, उस लेवल का पढ़ा दिया जाता है। इसके लिए यहाँ पर स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया जाता है, स्पेशल क्लासेस कंडक्ट की जाती है कि इस बच्चे को जो इतना अच्छा आईक्यू मिला है ये इसका यूटिलाइज कर पाए, इसका उपयोग कर पाए। तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों में आप ये ना भूलें कि सृजनशील बालक या फिर प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनको भी हम लोग विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के अंदर कंसिडर करते हैं। किसी ने एक बार ये व्हाट्सएप पर यही डाउट डाला था कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चे किसको बोलते हैं, तो आज उनका डाउट भी यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। मैम प्लीज़ बताना आपका डाउट यदि यहाँ पर क्लियर हो गया है तो।
तो देखो, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे में हमारे प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं, जिनका IQ level normal बच्चों से ज़्यादा होता है, वो बच्चे आते हैं, मंद बुद्धि बालक आते हैं, ठीक है, और शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से डिसेबल बच्चे इस विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के अंदर आते हैं। तो व्यक्तित्व शिक्षण योजना आपने सुना है उपचारात्मक शिक्षा के बारे में। उपचारात्मक शिक्षा, रिमीडियल टीचिंग क्या होती है? रिमीडियल टीचिंग वो होती है जहाँ पर बच्चों को इंडिविजुअली पढ़ाया जाता है, उनके ऊपर स्पेशल ध्यान रखा जाता है। तो ये सारे जो है, सारे बच्चे जो है विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, इसी व्यक्तित्व शिक्षण योजना के तहत इनको अध्ययन करवाया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ADHD बच्चों की विशेषता क्या होती है? देखो, 3 स्टेटमेंट है और 4 ऑप्शन आपके सामने। तो आपको पता है ADHD बच्चे कौन होते हैं जो ADHD disorder से पीड़ित होते हैं। तो attention deficit hyper activity disorder इसका पूरा नाम है, इसको पूरा बोला जाता है attention deficit hyper activity disorder. इसके अंदर कौन से बच्चे आते हैं? इसके अंदर वे बच्चे आते हैं जिनको ध्यान केंद्रित करने में दिक्कत होती है। एक प्रकार से इसे अवधान विकृति बोला जाता है, मतलब बच्चे जो है ध्यान कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हैं। तो ADHD बच्चों के अंदर क्या देख सकते हो आप, तो ध्यान न केंद्रित कर पाना, अति सक्रियता और आवेगशीलता। तो तीनों ही बातें सही है, क्योंकि ADHD के बारे में हमने एक बार स्टडी भी किया था कि बच्चों के साथ क्या होता है कि जब अटेंडेंस ली जाती है तो बच्चा खुद का नाम आने से पहले ही प्रेजेंट मैम बोल जाता है, घंटी बजने से पहले, स्कूल की बेल बजने से पहले ही कक्षा से बाहर बच्चा निकल जाता है। तो इस प्रकार के बच्चों के अंदर एक्टिविटी होती है। तो ये तीनों विशेषताएँ जो है ADHD की होगी। और यदि आप देखें तो बच्चे को चुपचाप बैठने को बोला जाता है तो कभी उसके हाथ हिलते रहते हैं, कभी पैर हमेशा हिलता रहता है, मतलब वो चुपचाप शांति से नहीं बैठ सकता है। तो ADHD का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, तो attention deficit hyper activity disorder इसका पूरा नाम है। और ये चारों इसकी विशेषताएं, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए, बी और सी, तीनों चीज़ें यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नर्तक एवं खिलाड़ी अच्छे होते हैं बुद्धि में। नर्तक मतलब एक तरीके से डांसर और जो प्लेयर्स होते हैं, स्पोर्ट्समैन जो होते हैं, वो उनकी कौन सी बुद्धि अच्छी होती है जो उन्हें दूसरों से अलग बताती है? गणितीय, स्थानीय, शारीरिक गत्यात्मक या फिर अंतर व्यक्तित्व। तो नर्तक यानी कि डांसर और खिलाड़ी की कौन सी बुद्धि अच्छी होती है? शारीरिक गत्यात्मक। शारीरिक क्योंकि वो फिजिकली काफ़ी एक्टिव होते हैं और साथ ही उनकी गत्यात्मक क्वालिटी भी अच्छी होती है। गत्यात्मक एक तरीके से आप वही समझ सकते हो, शारीरिक गत्यात्मक, ठीक है, कुछ ना कुछ क्रिया करके सीखना, तो शारीरिक गत्यात्मक एक्टिविटी बेस्ड वो वर्क करते हैं, पूरा उनका बेस्ड रहता है फिजिकल वर्कआउट के ऊपर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Next question की बात करते हैं, विकास की किस अवस्था में अमूर्त, आदर्शवादी एवं तार्किक चिंतन प्रतीत होता है? कौन सी अवस्था में हम अमूर्त चिंतन करते हैं, मतलब कल्पनात्मक, है ना। तो ये चीज़ कौन सी हो सकती है? संवेदी पेशीय, प्रासंगिक क्रियात्मक, प्रासंक्रियात्मक, ठीक है, प्री ऑपरेशनल इसको बोला जाता है। संवेदी पेशीय को क्या बोलते हैं हम लोग? Sensory motor. मूर्त संक्रियात्मक को क्या बोलते हैं हम लोग?
कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, और औपचारिक संक्रियात्मक को क्या बोलते हैं? Formal operational stage. तो ये सारी अवस्थाएं किसकी है? सबसे पहली बात तो ये चारों अवस्थाएं किसके द्वारा दी गई है? जीन पियाजे के द्वारा दी गई, लाइन से अरेंज किया हुआ है, ठीक है। 0 से 2, 2 से 7, 7 से 11 और 11 प्लस पे जो चलती है हमारी औपचारिक संक्रियात्मक। तो बच्चा कल्पनात्मक चिंतन जो है यानी कि अमूर्त चिंतन कब स्टार्ट करता है? किशोरावस्था में करता है। और किशोरावस्था कौन सी एज को लगती है? औपचारिक संक्रियात्मक को लगती है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो गया? Option number D. Next question की बात करते हैं। निम्नलिखित में से किस अधिगम सिद्धांत द्वारा पुरस्कार और दंड किसी व्यक्ति के विकास को दिशा देते हैं? पुरस्कार और दंड किस व्यक्ति के विकास को दिशा देते हैं, ये चीज़ आपसे पूछी गई है। पहला ऑप्शन है स्किनर का सिद्धांत, सेकंड है पावलोव का सिद्धांत, पियाजे का अधिगम का सिद्धांत और अगला है अल्बर्ट बांडुरा का अधिगम का सिद्धांत। तो यदि आपकी आंखें थॉर्नडाइक को यहाँ पर ढूंढ रही है कि हमको ऑप्शन में थॉर्नडाइक दिखेगा, तो ऑप्शन में आपको थॉर्नडाइक नहीं दिया गया है। अब आपको पता करना है कि यहाँ पर आंसर क्या होगा, क्योंकि जब भी हम लोग पुरस्कार और दंड देखते हैं ना तो हमारे मन में हमेशा कौन सी इमेज आती है? बिल्ली और उसके सामने वो रखा हुआ है खाना, मछली का टुकड़ा रखा हुआ है और थॉर्नडाइक ऊपर बैठकर इसको पूरा पिंजरे में बंद कर रहे हैं, डाल रहे हैं। मेरे मन में तो वही इमेज आई थी जब मैंने पुरस्कार और दंड को देखा था। तो देखो ऑप्शन में हमको स्किनर दिया है, पावलोव दिया है, पियाजे दिया और बांडुरा दिया है। तो अभी आप देखो कि पुरस्कार और दंड जैसी अवस्था और कहाँ पर उत्पन्न हुई थी, किसके एक्सपेरिमेंट में उत्पन्न हुई थी? क्या ये जो चूहे के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया था इसके अंदर हुई थी? पावलोव ने जो अपना डॉग के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है, वो घंटी बांधना, लार का जनरेट होना, इस तरीके से। पियाजे ने जो बच्चों की नैतिक अवस्थाएं बताई है, या फिर अल्बर्ट बांडुरा ने जो बोबोडोल पर एक्सपेरिमेंट किया था कि बच्चों को कमरे में बंद कर दिया था, फिर उनको मूवी दिखाई थी, फिर उनको पार्क में लेके गए थे, वहाँ पर एक डॉल खड़ी हुई थी, ठीक है, फिर उस हवा बलून वाली डॉल थी, सब बच्चे उसको जाकर मार रहे थे। मतलब सामाजिक अधिगम का सिद्धांत उन्होंने बताया था शॉर्ट में बोले तो। तो पुरस्कार और दंड की अवस्था कहाँ पर क्रिएट हुई थी? तो स्किनर के सिद्धांत में हुई थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number 1। Skinner में पुनर्बलन मिलता है। पुनर्बलन कैसे मिलता है? पुनर्बलन ऐसे मिलता है कि वहाँ पर चूहे के नाक पर हथौड़ी की कुछ इस तरीके का सिस्टम वहाँ पर सेट किया हुआ था, जैसे ही पिंजरे से बाहर निकालने पर उसके नाक पर क्या पड़ रही थी? हथौड़े की पड़ रही थी। तो यहीं से पुरस्कार और दंड की अवस्था को भी आप ऐसे ही समझ सकते हो कि बच्चों को जब हम क्या करते हैं, दंडित करते हैं, तो वो उस कार्य को नहीं करते और उसको पुरस्कार देते हैं या फिर कुछ आगे करने के लिए मोटिवेट करते हैं, उसको पुनर्बलन देते हैं, तो वो उस कार्य को बार बार करता है। तो ये स्किनर के सिद्धांत से ही प्रतीत होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number 1। Next question पर मूव करें। यदि आप किसी बच्चे के विषय में विस्तृत जानकारी एकत्र करना चाहते हो, आप टीचर हैं, आप खुद को ऐसा फील करो जब आप ये क्वेश्चन कर रहे हो ना, तो आप एक टीचर हो और अब आपको बच्चों के बारे में सारी जानकारी होना चाहिए। तो आप किसी बच्चे के विषय में विस्तृत जानकारी चाहते हो, परिवार का इतिहास, विद्यालय की पृष्ठभूमि आदि के लिए किस अध्ययन विधि का आप यहाँ पर उपयोग करोगे? केस स्टडी का, अवलोकन का, साक्षात्कार का या फिर सर्वेक्षण का? तो देखो केस स्टडी तो केस स्टडी होता है, अवलोकन मतलब उनका एक तरीके से निरीक्षण करना, एक तरीके से आप बोल सकते हो कि वैल्यूएशन करना। साक्षात्कार मीन्स होता है इंटरव्यू, और सर्वेक्षण करना मतलब कि एक तरीके से हम लोग विजिट करते हैं ना, किसी साइट पर जाते हैं, जैसे कि इंजीनियर किसी साइट पर गया, उस साइट को पूरा निरीक्षण कर रहा है, उस तरीके से। तो इस प्रकार की एक्टिविटी यदि आप बच्चे को चाहते हो, और इस प्रकार की एक्टिविटी कब की जाती है ये सबसे महत्वपूर्ण है। केस स्टडी इसका सही आंसर होगा, पहले मैं आपको बता देती हूँ, केस स्टडी इसका सही आंसर है, जहाँ पर हम बच्चे की पूरी A to Z जानकारी एकत्र करते हैं, मतलब कि वो कहाँ से बिलोंग करता है, उसके परिवार में कौन लोग रहते हैं, उसके आसपास के लोगों का माहौल कैसा है, उस घर में बच्चे को कैसे ट्रीट किया जाता है, सब कुछ हमें अध्ययन करना होता है। क्यों अध्ययन करना है, टीचर को ये नीड क्यों होती है? टीचर को ये नीड इसलिए होती है जैसे कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो चोरी करते हैं, जो झूठ बोलते हैं, स्कूल से तो घर से तो निकलते स्कूल जाने के लिए, पर वो स्कूल नहीं आते, कहीं और निकल जाते हैं। तो इस प्रकार के बच्चों को देखने के लिए, क्योंकि आप उनको दंडित नहीं कर सकते हो, पेरेंट्स को बुलाकर उनकी कंप्लेन नहीं कर सकते, उनको रस्टिकेट नहीं कर सकते, तो इस प्रकार के बच्चों की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे करोगे? केस स्टडी के माध्यम से। केस स्टडी से आप पूरा पता लगाओगे उस बच्चे के बारे में कि बच्चा उसके अंदर ऐसी समस्या उत्पन्न हो रही है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा? Option number 1। ये इसी सारे रीजंस हम कब स्टडी करते हैं? जब बच्चे इस प्रकार की समस्या से ग्रसित होते हैं, ठीक है, क्लास में लड़ाई झगड़े करना, टीचर के सामने बोलना, तो तब हमें केस स्टडी की आवश्यकता पड़ती है। देखो, माना आपके पास 500 रुपये हैं, मानकर चलो अभी आपके पास 500 रुपये रखे हैं, आप बाजार जाते हो और 150 रुपये की सब्जी, 275 रुपये के फल और 50 रुपये का आप दूध खरीदते हैं, 275 और 50, ठीक है, आप कैलकुलेट कर लो। वैसे हमसे ये नहीं पूछा था, यहाँ पे पूछा ये गया है कि आप बाजार में मोहन से मिलते हैं, उसे कुछ पैसे चाहिए, आप उसे कितने पैसे दोगे, ये आप बच्चों को पढ़ा रहे हो। ये क्वेश्चन आपको सॉल्व नहीं करना है, आप चाहे तो अपनी कैलकुलेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए इसको कर सकते हो। तो यहाँ पर हमसे जो पूछा गया है आप उसे कितने पैसे दोगे, यह उदाहरण हमें क्या शो करता है? टीचर बच्चों को ऐसे एक्सप्लेन कर रही है कि देखो आपके पास अभी ये है, आप वहाँ जाओगे इतना सामान खरीदा, अब आपको बचे हुए पैसे मोहन को देने तो आप कितने दोगे, ऐसे करके कुछ पूछा है। तो ये उदाहरण क्या शो कर रहा है? समझ आधारित प्रश्न, ज्ञान आधारित प्रश्न, अनुप्रयोग आधारित प्रश्न या फिर वस्तुनिष्ठ प्रश्न। इन चार में से इसका सही आंसर क्या होगा? जूम करके देख लो आप लोग, इसका सही आंसर आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा, किस पर बेस्ड था ये एग्जाम्पल। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, अनुप्रयोग आधारित। अनुप्रयोग मतलब एक्सपेरिमेंट, टीचर ने पूरा एक प्रयोग करके बताया, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपको पता ही है, ये जो हम देख रहे हैं ये पूरा वस्तुनिष्ठ प्रश्न का ही फॉर्मेट है। एक क्वेश्चन देकर चार ऑप्शन देना, पांच ऑप्शन देना हमारा वस्तुनिष्ठ प्रश्न कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। निबंधात्मक प्रश्नों के निर्माण के क्या लाभ है? जब हम लॉन्ग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो उससे हमें क्या लाभ मिलते हैं? वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तुलना में इन्हें बनाना कठिन होता है। और दूसरा है ये लेखन कौशल व योग्यता का मूल्यांकन करते हैं, ये चिंतन और समस्या समाधान कौशल के अनुप्रयोग पर बल देते हैं। अब आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट में से चार ऑप्शन को सिलेक्ट करके बताना है कि इन चार में से कौन सी चीज़ें यहाँ पर आपको सही लग रही है। निबंधात्मक मतलब कि बड़े बड़े जो प्रश्न होते हैं उनके बारे में।
तो देखो सही आंसर यहाँ पर क्या हो सकता है, सही आंसर क्या होगा इसका 2 एंड 3, ठीक है, 2 एंड 3 मतलब कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। कैसे सही आंसर है इसको भी आप समझो कि निबंधात्मक प्रश्नों के निर्माण के क्या लाभ है। तो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तुलना में इसे बनाना कठिन होता है। आप टीचर हैं, आप बच्चों के लिए पेपर रेडी कर रहे हैं, पेपर रेडी करने में आपको क्या करना पड़ेगा, मान लो कि आपने दे दिया, आप prayavaran का पेपर बना रहे हो, आपने बच्चों को दे दिया कि ओजोन परत क्या है, उसके क्षरण के कारण लिखिए, तो एक लाइन में आपका काम हो गया। लेकिन यदि आप ओजोन परत के ऊपर ही वस्तुनिष्ठ प्रश्न बना रहे हो तो ओजोन परत कौन से मंडल में पाई जाती है, तो आपको 4 ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करने होंगे कि कौन से सिलेक्टेड ऑप्शन में उनको यहाँ पर दूँ। फिर आपको यहाँ पर एक आंसर भी बनाना होगा, ऑप्शन भी सारे सिमिलर होना चाहिए ताकि बच्चे थोड़े कंफ्यूज हो जाएँ। तो बच्चों को मतलब टीचर को जो है बच्चों को कौन से प्रश्न देने में आसानी होती है, तो बच्चों को वस्तुनिष्ठ प्रश्न देने में ज़्यादा कठिनाई होती है और निबंधात्मक प्रश्न देने में आसानी होती है। किसकी बात करी मैंने अभी, टीचर की, कि टीचर को बोलो कि आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न बनाना पसंद है कि निबंधात्मक, तो टीचर यही बोलेगा कि मैं निबंधात्मक प्रश्न आसानी से बना सकता हूँ क्योंकि एक लाइन का क्वेश्चन होगा। और वस्तुनिष्ठ बनाने में पहले तो सिलेक्टेड क्वेश्चन के ही वस्तुनिष्ठ बनते हैं, फिर उसके 4 ऑप्शन सिलेक्ट करना, इस तरीके से बहुत ज़्यादा परेशानी यहाँ पर होती है। तो टीचर हमेशा निबंधात्मक प्रश्नों को बनाने में सुविधाजनक महसूस करता है। तो ये तो गलत हो गई कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तुलना में इसे बनाना कठिन है, तो पहला गलत हो गया। दूसरा सही क्यों है, बच्चों की कौशल व योग्यता का मूल्यांकन होता है। ओजोन परत का बोला है तो बच्चा A to Z अपने सारे ज्ञान को उस ओजोन परत के क्वेश्चन में डाल देगा आंसर लिखने में। और चिंतन और समस्या समाधान, किस तरीके से ओजोन परत के क्षरण को रोका जा सकता है, तो समस्या का समाधान भी हो जाएगा। तो दूसरा और तीसरा यहाँ पर सही है, तो राइट आंसर क्या हो गया, option number C. Next question की बात करते हैं, प्लस करिकुलम, हिंदी में इसको लिखा हुआ है जमा करिकुलम गतिविधियाँ क्या होती है। ब्रेल लिपि का उपयोग करना, ब्रेल लिपि आपको पता है जो बच्चे देख नहीं सकते उनके लिए ब्रेल लिपि का उपयोग किया जाता है। अभिमुखीकरण व गतिशीलता, ठीक है। तीसरा है दैनिक जीवन कौशल और फोर्थ है हमारा संवेदी शिक्षण। ये 4 स्टेटमेंट थे, ऑप्शन आपके सामने इस तरीके से, मतलब कोई भी 3 या 4 यहाँ पर सही हो सकते हैं। तो अभी आप देखो प्लस करिकुलम क्या होता है, सबसे पहले ये जानना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। तो देखो प्लस करिकुलम में कौन सी चीज़ें आती है, प्लस करिकुलम में हमारा आता है जो बच्चे देख नहीं सकते, जो विज़न इम्पेयरमेंट एक इश्यू होता है, जिनको देखने में समस्या आती है, उस प्रकार के बच्चों के लिए हम लेकर आते हैं प्लस करिकुलम, है ना। तो ब्रेल लिपि का प्रयोग उसके अंदर किया जाएगा, तो सही बात है। अभिमुखीकरण एवं गतिशीलता उसके अंदर होगी, ठीक है। दैनिक जीवन कौशल के आधार पर बच्चों को ज्ञान दिया जाएगा, तीसरा भी सही है। फोर्थ हमें क्या बोल रहा था, संवेदी प्रशिक्षण, मतलब उसकी संवेदी गामक जो अवस्था है, मतलब संवेदी मीन्स आप बोल सकते हो संवेगों वाली, ठीक है, जहाँ पर वो अपनी इंद्रियों से ज्ञान की प्राप्ति करेगा, तो ये भी सही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी, मतलब पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा चारों यहाँ पर सही है। एक बार और आप चाहो तो चारों स्टेटमेंट देख लो। पहला क्या बोला था, ब्रेल लिपि का उपयोग करेंगे, जो देख नहीं सकते, विजन, जिनका विजन सही नहीं होता देखने का, उनके लिए हम ब्रेल लिपि से पढ़ाएंगे। अभिमुखीकरण और गतिशीलता, उनको बहुत अच्छे तरीके से अभिमुखीकरण डायरेक्ट रियल एक्सपेरिमेंट के थ्रू आप पढ़ाओगे। दैनिक जीवन कौशल से संबंधित और संवेदी प्रशिक्षण के आधार पर इंद्रिय गतियों के आधार पर आप उनको पढ़ाओगे तो वो चीज़ भी यहाँ पर सही हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कुछ कथन दिया हुआ है। कथन एस मतलब स्टेटमेंट होता है, कारण आर मतलब कि रीज़न होता है। अब आपको आर और एस कोडिंग को समझना है और यहाँ पर जवाब देना है, है ना। तो परीक्षा के दौरान व्यक्ति दुश्चिंता का अनुभव करता है, ये आपका कथन है। कुछ इस तरीके का कथन किसी के द्वारा दिया गया है, इसके पीछे का कारण क्या है वो यहाँ पर दिया हुआ है। मनोवैज्ञानिक दबाव वे कहलाते हैं जो हमारे मन में उत्पन्न होते हैं। अब आप देखो, यदि आप इस प्रकार के क्वेश्चन पहली बार देख रहे हो तो ये ctet के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, मैंने खुद से नहीं बनाया ये, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और ctet में ही पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए आपको रेडी रहना होगा। देखो पहला क्या दिया हुआ है, एस और आर दोनों सही है, मतलब ये एस और ये आर है ना, कथन और कारण दोनों सही है, और आर जो है एस का सही स्पष्टीकरण है। एस और आर दोनों ही सही है, किंतु आर एस का सही स्पष्टीकरण नहीं है। एस सही है मतलब ये सही है और ये गलत है, और दूसरा जस्ट इसका अपोजिट कि ये सही है और ये गलत है। तो यदि आप इसको देख रहे हैं, मतलब समझने का कोशिश कर रहे हैं, तो वीडियो को रोक दो आप, 2 सेकेंड 2 मिनट जितना भी आपको टाइम लगे, वीडियो को रोककर समझने की कोशिश करो कि कारण क्या होता है और कथन क्या होता है। कथन मैंने कुछ बोला, फिर मेरे बोलने के पीछे का कारण क्या था, मैंने इस प्रकार का स्टेटमेंट क्यों दिया, वो आपको कारण रीज़न के अंदर दिया हुआ है। तो अब आपको बताना है कि ये दोनों इंटरकनेक्टेड है या नहीं है, ठीक है, पहला गलत है कि दूसरा गलत है, ये चीज़ आपको यहाँ पर बतानी है। तो अभी अपन इसको समझने का ट्राई करते हैं। परीक्षा के दौरान व्यक्ति दुश्चिंता का अनुभव करता है। परीक्षा के दौरान बच्चा या फिर व्यक्ति जो होता है उसको एक प्रकार की चिंता होती है, सही बात है, मतलब कथन एस तो सही है ना। अभी तक क्या समझ आया कि एस तो सही है। मनोवैज्ञानिक दबाव वे कहलाते हैं जो हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, तो डेफिनेशन है ये तो बिल्कुल ही सही है कि दबाव एक तरीके से वही होते हैं जो हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, चाहे वो भय हो, डर हो, निराशा हो, कुंठा हो, भगनाशा हो, तनाव हो, कुछ भी हो, क्रोध हो, तो वो तो हमारे मन में उत्पन्न होंगे, बाहर से तो आएंगे नहीं। तो ये हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, मतलब एस भी सही है, आर भी सही है, तो ये दोनों तो गलत हो गए। अब बचे ये और ये। अब आप ये देखो कि एस और आर दोनों सही है, यहाँ तक तो ये दोनों सही हो गए। आर एस का सही स्पष्टीकरण है, क्या ये इसका रिजल्ट है, मतलब ये अगर उत्पन्न हुआ है तो इसके पीछे का रीज़न ये दिख रहा है क्या? परीक्षा के दौरान दुश्चिंता उत्पन्न होना एक प्रकार का मनोवैज्ञानिक दबाव वे कहलाते हैं जो हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, इससे इंटरकनेक्ट हो रही है क्या ये चीज़? बिल्कुल नहीं हो रही। दो अलग अलग कारण है ये, आप ये बोल सकते हो कि दो अलग अलग चीज़ें हैं, इन दोनों के कारण अलग हो सकते हैं, या फिर इन दोनों के, देखो ये कथन दिया हुआ है तो इसका रीज़न कुछ और होगा, ठीक है, पीछे का कारण कुछ और होगा, और अगर ये कारण है तो इसके पीछे का स्टेटमेंट कुछ और होगा। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही निकल कर आ रहा है? ऑप्शन नंबर बी। एस और आर दोनों सही है, बट आप जो बोल रहे हो कि आर एस का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ये चीज़ यहाँ पर हमको सही लग रही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. तो अगर आपको सिर्फ एस और आर दिया हुआ है तो आप समझ जाना कि ये कथन होगा और ये दूसरा हमारा रीज़न होगा। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोल रहा है, अंतर्व्यक्तित्व कौशल क्या होता है? दूसरों के प्रति तदानुभूति एवं सुनने की क्षमता, समय प्रबंधन की रणनीति, दूसरों की सहायता करने की इच्छा या फिर स्व का ज्ञान। तो अंतर्व्यक्तित्व की यहाँ पर बात की गई है, इस चीज़ को आप हाईलाइट करके रखो। एक चीज़ होती है हमारी अंतर्व्यक्तित्व, अंतःव्यक्तित्व, है ना, अंतःव्यक्तित्व होती है। और दूसरी होती है अंतर्व्यक्तित्व, इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल इसको बोला जाता है। आपसे पूछा गया अंतर्व्यक्तित्व के बारे में, तो इसकी क्या विशेषता है? ये एक प्रकार का कौशल है, एक प्रकार की एबिलिटी है, एक प्रकार की योग्यता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? दूसरों के प्रति तदानुभूति एवं सुनने की क्षमता, समय प्रबंधन की रणनीति, दूसरों की सहायता करने की इच्छा या फिर स्व का ज्ञान। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर 1, दूसरों के प्रति तदानुभूति एवं सुनने की क्षमता। इस चीज़ को आप ऐसे याद रख सकते हो क्योंकि अंतर्व्यक्तित्व में हम क्या करते हैं, स्व का ज्ञान होता है, मतलब हम खुद से ज़्यादा परिचित होते हैं, हम अपनी आत्मा से बातें करते हैं। आत्मा इन the sense कि आपकी इनर कैपेसिटी जो है, आपकी इनर कैपेबिलिटी, खुद से बातें करना। जैसे कि एक दार्शनिक होता है, एक धार्मिक नेता जो होते हैं, जैसे कि गुरु होते हैं, बड़े बड़े आचार्य वगैरह जो होते हैं, वो क्या करते हैं, वो दिन भर ध्यान करते हैं, मतलब कि अपनी आत्मा को वो क्या बोलते हैं ना कि कुछ कर रहे होते हैं, मोक्ष की प्राप्ति के लिए बड़े बड़े ध्यान करते हैं, वो दिन महीने तक ध्यान में बैठे रहते हैं। तो वो कौन व्यक्ति होते हैं? वो अंतर्व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं। अंतः व्यक्तित्व वाले जो खुद में घुले मिले रहते हैं, उन्हें ज़्यादा लोगों से बातचीत करना, लोगों के बीच बैठना, ठीक है, ये चीज़ें पसंद नहीं होती। लेकिन जो अंतर्व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं ना, ये एक तरीके के राजनेता होते हैं जिन्हें दो लोगों से बातचीत करना, उनकी समस्या सुनना, उनकी समस्याओं का समाधान करना, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो दूसरों के प्रति तदानुभूति एवं सुनने की क्षमता रखना एक प्रकार की कैपेसिटी होती है, एक प्रकार की क्वालिटी होती है, जिसे हम बोलते हैं अंतर्व्यक्तित्व। रुको, मैं आपको इसको एक ट्रिक के थ्रू भी बताती हूँ। देखो, इस डायग्राम के थ्रू आप समझ सकते हो, ये गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत है, उसमें उन्होंने अलग अलग प्रकार की बुद्धि बताई थी। देखो, पहली जो बुद्धि थी उसके अंदर भाषाई, बच्चों को, व्यक्तियों को भाषा का ज्ञान होगा। और ये क्वालिटी किसके अंदर होती है? ये क्वालिटी होती है, हम बोल सकते हैं कि जो कवि वगैरह होते हैं, जो बुक्स वगैरह लिखते हैं, है ना, उनके अंदर ये क्वालिटी होती है। बुक्स राइटर वगैरह के अंदर उनको उस लैंग्वेज का बहुत ज़्यादा और बहुत डीप में नॉलेज होता है। तार्किक गणितीय वैज्ञानिक हो सकते हैं, है ना, उनके पास ये तार्किक गणितीय क्षमता होती है। सांगीतिक जो सिंगर होते हैं, म्यूजिक कंपोजर होते हैं, उनके अंदर ये क्वालिटी होती है। अंतर्व्यक्तित्व जो जिनके अंदर स्व का ज्ञान रहता है, देखो आप इसको ध्यान से देखो, ये एक मस्तिष्क बनाया हुआ है और इस तरीके से तीन एरो इसके अंदर जा रहे हैं, मतलब कि ये खुद में अपने अंदर ही घुले मिले रहते हैं। तो इस प्रकार से आप बोल सकते हो इन्हें अंतर्व्यक्तित्व। अंतर्व्यक्तित्व ये दो लोग बनाए हुए, ये क्या कर रहे हैं, चारों एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, ये इससे, ये इससे, ये इससे, इतने सारे लोग एक दूसरे से बातें कर रहे हैं। इन्हें बातें करना, कम्युनिकेट करना, लोगों की समस्या सुनना, सुलझाना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। राजनेता और ये सब लोग इसी श्रेणी में आते हैं। फिर अपन बात करते हैं दैहिक इंद्रियगत, तो स्पोर्ट पर्सन हो गया, एक डांसर हो गया, तो वो सारे इसके अंदर आते हैं क्योंकि उन्हें शारीरिक एक्टिविटी बेस्ड वर्क करने होते हैं, तो ये उनके अंदर क्या होती है कि स्पेशल क्वालिटी होती है। ठीक है, फिर अगली आप देखो, अगली है हमारे पास स्थानिक, स्थानिक के अंदर एक प्रकार की देशज गतिविधि होती है। जैसे कि आप यहाँ पर मान लो कि एक चित्रकार होता है तो वो अपनी इमेजिनरी मतलब कल्पना के बेस्ड पर चित्र बनाता है, वास्तुकार हो गया, तो ये सारे इनके पास कौन सी एक्टिविटी या फिर कौन सी क्वालिटी होती है, स्थानिक क्वालिटी होती है, स्पेशल क्वालिटी आप इसको बोल सकते हो। तो ये सारी हमारी गार्डनर की होती है। एक और होती है इसके अंदर प्राकृतिक, एक जो प्राकृतिक यानी कि प्रकृति प्रेमी होता है, जिसको नेचर से बहुत प्यार होता है, तो वो भी एक क्वालिटी होती है जो भी एक व्यक्ति के अंदर पाई जाती है। जैसे किसान हो गए, इन लोगों के अंदर ये वाली क्वालिटी पाई जाती है। जैसे टूरिस्ट हो गए जिनको घूमना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, पसंद इन the sense कि उन्हें प्राकृतिक जगहों पर जाना, जो नेचुरल चीज़ें होती है वहाँ पर घूमना पसंद होता है, तो उस प्रकार के व्यक्तियों के अंदर हम ये क्वालिटी बोल सकते हैं। तो अभी हमसे क्या पूछा गया था, अंतर्व्यक्तित्व के बारे में। तो अंतर्व्यक्तित्व में क्या होता है, दूसरों के प्रति तदानुभूति एवं सुनने की क्षमता। तो राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, समस्या समाधान को प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं। समस्या समाधान को प्रभावित करने वाले कारक आपको बताना है। कार्यात्मक अटलता, मानसिक वृत्ति या फिर मानसिक प्रवृत्ति, समस्या का स्वरूप और प्रशिक्षण। तो ये कौन से कारक हैं जो समस्या समाधान को प्रभावित करते हैं। प्रभावित करने को आप ऐसे ना समझो कि बुरी तरीके से प्रभावित करना, मतलब कि कुछ ना कुछ अपना प्रभाव वहाँ पर डालते हैं। तो क्या इसका सही आंसर हो सकता है, आप थोड़ी देर रुक सकते हैं और इसको देख सकते हैं कि समस्या समाधान को कौन सी चीज़ें यहाँ पर प्रभावित कर सकती है। तो देखो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा ये चारों ही चीज़ें प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड को अफेक्ट करती है। कार्यात्मक अटलता आपके कार्य करने की प्रवृत्ति वो कर सकती है, मानसिक प्रवृत्ति आपकी सोचने समझने की क्षमता, समस्या किस प्रकार की, काफ़ी जटिल है काफ़ी सरल है, तो समस्या किस प्रकार की, उसका स्वरूप कैसा है, ये चीज़ भी करती है। और आपको किस तरीके का प्रशिक्षण मिला हुआ है या प्रशिक्षण मिल रहा है, ये चीज़ भी, प्रशिक्षण मतलब कि आपके पास कितना ज्ञान है, किस तरीके से आपको ज्ञान दिया गया है समस्या को सॉल्व करने के लिए। तो ये चारों चीज़ें आपकी समस्या समाधान को प्रभावित करती है, चाहे वो पॉजिटिव वे में करती हो चाहे नेगेटिव वे में करती हो, बट करती तो है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आगमनात्मक तर्कणा किस प्रकार के चिंतक द्वारा प्रयोग में लाई जाती है? आगमनात्मक तर्कणा सृजनात्मक चिंतन में, आलोचनात्मक चिंतन में, है ना, तीसरा है निगमनात्मक चिंतन में, या फिर फोर्थ हमें दे रहा है सादृश्यवादी, देखो सादृश्यवादी चिंतन में। क्या सही आंसर हो सकता है यहाँ पर? किस प्रकार से आपको आगमनात्मक से क्या मीनिंग निकल कर आता है? हमने आगमन विधि पढ़ी है। आगमन में हम लोग क्या करते हैं, आगमन में हम लोग ये करते हैं कि सबसे पहले उदाहरण देते हैं, उसके बाद हम लोग कोई भी थ्योरी वगैरह हो गया, या फिर हम लोग सिद्धांत के ऊपर मूव करते हैं। तो आगमनात्मक एक प्रकार का आलोचनात्मक चिंतन होता है, ठीक है। आगमनात्मक एक प्रकार का हम लोग बोल सकते हैं कि सॉरी आगमनात्मक आलोचनात्मक नहीं होगा, एक प्रकार का हमारा सृजनात्मक चिंतन होगा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1, क्योंकि आगमन में हम लोग तो उदाहरण पहले देखते हैं, थ्योरी करते हैं, मतलब एक प्रकार का हम लोग क्रिएटिव वर्क कर रहे हैं, क्रिएटिव वर्क कर रहे हैं। क्रिएटिव कैसे? मतलब कुछ ना कुछ नया सीख रहे हैं, पहले हम लोग उदाहरण सीख रहे हैं, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, वापस उदाहरण सीखने के बाद हम थ्योरी पढ़ेंगे, तो वो चीज़ें हमें ज़्यादा अच्छे से याद रहेगी। आप लोगों ने ये देखा होगा कि कोई भी चीज़ याद करने से पहले यदि आप उसको एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हो कि रियल में ये किस तरीके से होती है या फिर पास्ट में ऐसी कोई चीज़ हुई है, तो वो आपके लिए एक एग्जाम्पल होगा। तो आप एग्जाम्पल पढ़ने के बाद यदि थ्योरी याद करते हो ना, तो वो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से याद रहती है। तो आगमनात्मक तर्कणा जो होती है या फिर एक प्रकार का हमारा सृजनात्मक चिंतन कहलाता है। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ए, बी नहीं होगा। ठीक है, राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक अभिप्रेरक नहीं है? सामाजिक अभिप्रेरक नहीं है। उपलब्धि की आवश्यकता, ठीक है, अगला है भूख प्यास व नींद की आवश्यकता, अनुमोदन की आवश्यकता या फिर संबंधन की आवश्यकता। तो कौन सा एक सामाजिक अभिप्रेरक, मतलब कि सामाजिक तत्व आप समझते हो, सामाजिक जो समाज से हमें मिलते हैं, तो कौन सा एक सामाजिक अभिप्रेरक यहाँ पर नहीं होगा? तो कौन सा नहीं होगा सामाजिक अभिप्रेरक? सामाजिक अभिप्रेरक नहीं होगा भूख प्यास व नींद की आवश्यकता, क्योंकि ये तो हमारी बेसिक ज़रूरतें हैं। ठीक है, जन्मजात आवश्यकता है भूख प्यास और नींद, तो ये एक प्रकार का सामाजिक अभिप्रेरक नहीं होगा। समाज के सारे तत्व हमारी उपलब्धि, एक प्रकार का अचीवमेंट हमारा सामाजिक अभिप्रेरक हो सकता है। ठीक है, मोटिवेशन आप बोल सकते हो। अनुमोदन की आवश्यकता भी सामाजिक अभिप्रेरक में आएगा। संबंधन की आवश्यकता, हमारे जो संबंध बनते हैं वो समाज के माध्यम से ही होता है, हमारे समाज के रीति रिवाज, शादी होना, सब कुछ हमारे संबंधों में ही आता है, और वो भी एक प्रकार का सामाजिक अभिप्रेरक है, क्योंकि समाज ने कुछ इस तरीके के नियम बनाए हुए हैं कि शादी करना कंपलसरी है और जो भी कुछ है कि नेक्स्ट जनरेशन होना, और ये सारे समाज के अभिप्रेरक हैं जिनको हम फॉलो करते आ रहे हैं। तो संबंधन की आवश्यकता, अनुमोदन की आवश्यकता और उपलब्धि की आवश्यकता तीनों हमारे सामाजिक अभिप्रेरक है। भूख प्यास और नींद हमारी समाज की आवश्यकता नहीं है, हमारी खुद की नीड है, हमारी खुद की आवश्यकता है। तो राइट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला बात करते हैं, विस्मरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? सीख जाने वाली विषय की प्रवृत्ति, सीखने की एक विधि, एकांशों का क्रमिक स्थान या फिर उपरोक्त सभी। तो हमारा विस्मरण, मेमोरी एक तरीके से आप बोल सकते हो, तो इसको कौन कौन से कारक आपके प्रभावित करते हैं? तो सीख जाने की विषय प्रवृत्ति सही है, है ना, ये चीज़ आपकी मेमोराइजेशन को प्रभावित करती है, आपकी भूलने की जो प्रवृत्ति होती है उसको प्रभावित करती है, सीखने की विधि आपको प्रभावित करती है, एकांशों का क्रमिक स्थान। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option number D. आपने दो चीज़ें सुनी होगी, किसी भी चीज़ को मेमोराइज करना और फिर उसको क्या करते हैं हम लोग भूल जाते हैं, हमारी मेमोरी से वो चीज़ें निकल जाती है, तो उसको ही आप विस्मरण बोलते हो।
स्मृति मतलब याद रखना और विस्मृति मतलब कि भूल जाना। तो भूल जाने वाली चीज़ों को प्रभावित करने वाले कारक मतलब आपने किस तरीके से सीखा। यदि आपने बहुत अच्छे तरीके से सीखा है एग्जाम्पल के थ्रू, जैसे अभी हमने पढ़ा आगमन के थ्रू पढ़ा जो कि एक प्रकार का सृजनात्मक प्रवृत्ति होती है, तो उससे आप जल्दी नहीं भूलोगे। आपने सीखने की अच्छी विधियों का प्रयोग करा है चीज़ों को याद रखने में, तो आप चीज़ों को नहीं भूलोगे। एकांशों का क्रमिक स्थान, आप यूँ समझ सकते हो कि आपने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप या बिल्कुल क्रम में स्टडी की हुई है, बहुत अच्छे से वो चीज़ें आपके मेमोरी में फिट हो गई है, तो उन चीज़ों को आप नहीं भूलोगे। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, है ना। तो यहाँ पर अपन ने कितने क्वेश्चन कर लिए, 15 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। अब आपको बताना है कि इन 15 में से आपने कितना स्कोर किया है। आज हम 30 क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे, 15 क्वेश्चन आज अपन कर रहे हैं, 15 क्वेश्चन अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। तो ये पेपर हमारा नेक्स्ट एक क्लास और में चलेगा। तो आपको कमेंट करके बताना है कि कैसा आपको ये सेशन लगा और आपने 15 में से कितना स्कोर किया है। तब तक ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इस क्वेश्चन को आप देख लो कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। क्वेश्चन आप पढ़िए, बच्चों के शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सबसे उपयुक्त विधि होती है, ठीक है। बच्चों को पढ़ाना है तो इन चार विधियों में से कौन सी विधि का प्रयोग कर सकते हो आप, इसको अच्छे से देखिए और कमेंट करके बताना इसका आंसर क्या होगा। अपकमिंग सेशन में हम इसके आगे के क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, साथ ही इस आंसर को भी डिस्कस करेंगे। खेल अवलोकन, कहानी सुनना, व्याख्यान, ठीक है, समूह चर्चा, मार्गदर्शित अध्ययन, व्याख्यान, प्रोजेक्ट कार्य, खेल अवलोकन, कहानी सुनाना और सेमिनार, कहानी सुनाना, खेल और अवलोकन। तो कौन सी विधि सबसे उपयुक्त होगी बच्चों के लिए, इन चारों में से आप एक सिलेक्ट करके कमेंट करके रखिएगा, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो इसका और फिर कमेंट करके बताना आंसर क्या होगा।